जब तक चल रही थी वो, तो वो ट्रेन थी, मुसाफिरों की हमसफर थी, रहगीरों की राज़दार थी, मन्जिलों तक पहुंचाने वाली मददगार थी, लेकिन जब वो टकराई, तो ताबूद बन गई, किसी की कबर बन गई, तो किसी की चलती-फिरती बरबादी का सबब बन गई, ट्रेन के बिखरे हुए डिबबे एक बार फिर समवर जाएंगे, लेकिन हाथसे के बाद जो परिवार बिखरे हैं, उन्हें समेटने में सद्या लग जाएंगी, रोते-बिलखते ये चेहरे अखिलेश यादव के घर के हैं, घर में मातम पसरा है, मा मौन है, बाप पेसुध है, और एक महीने पहले जिसे ब्याह कर लाए थे, वो बिलख रही है अपने पती अखिलेश के लिए, अखिलेश भी उसी ट्रेन में सवार थे, जिसकी दुरगटना से देश ही नहीं, दुनिया तक दहल गई, हाथसे के तीन दिन बाद भी अखिलेश का कुछ नहीं पता, ये तक नहीं पता कि वो जिन्दा है या नहीं, और जिन्दा है तो फिर किस हाल में है और किस अस्वताल में? अमको जनकारी मिलाए कि वो गारी अक्षिडेंट हो गया। वो ताहे नहीं लग रहा है के हाए की नहीं है, हम लोग यहाँ पूरे परसान है एकदर। बिहार के दर्भंगा जिले के बहादुर पूर प्रखंड के मनियारी गाओं के दो युवक अखलेश यादव और बौअ साहब सहानी भी कोरो मंडल एक्सप्रेस ट्रेन में सवार थे, जो कि ओडिशा के रास्ते बाला सोर में दुरगट नगरस्थ हो गई। ये दोनों नौकरी के लिए जिन नहीं जा रहे थे, लेकिन नौकरी तो नहीं, हाँ, नियती को कुछ और मनजूर था। बार प्रताडित कर रहा है। अखिलेश की जानकारी किसी को नहीं मिल पा रही है। मोबाइल पर पती की तस्वीरे देख, रूपा बार बार बेहोश हो जाती है। पिता परिशान है कि बोवा का भी कुछ पता नहीं चल सका। आखिरी बार मा से जब बात हुई तो बोवा ने मा से कहा था कि उन्होंने खाना खा लिया है और चिंता मत करना। लेकिन उसके बाद रेल दुरगटना की खबर ने हजारों परिवारों में कोहराम मचा दिया। अकलेस और बोवा साहिब दूनों साथे निकला और वहाँ है से उसी गारी पर बठवे किया हूँ। और उसी के बिहान होकर के वहाँ सब पहुँच गया पाँच आदमी खोजने के लिए अभी तक उसको कोई पता नहीं है पताहे नहीं लग रहा है के हाई की नहीं है। घटना की खबर मिलने के बाद से ही गाओं के पाँच लोग बाला सोर पहुच गए हैं और अखलेश और बोवा की खोज में जुटे हुए हैं। लेकिन चाहे अस्पताल हो या फिर हेल्प डेस्क कहीं से भी उन्हें जवाब नहीं मिल रहा। दोनों के मोबाइल भी बंदा रहे हैं। जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है वैसे वैसे परेजन किसी अनहोनी की आशंका से तूटते जा रहे हैं। बहराल ओडीशा में हुए रेल हाथसे के ग्यावन घंटे बाद अब भले ही पट्री पर दूसरी ट्रेने लोट आई हैं। लेकिन हाथसे में मारे गए परिवारों के जिन्दियों को पट्री पर लोटने के लिए शायद एक उम्र भी कम पड़े। झाल किशबा के जिए ऐli भी कम परिए ही बाद बाद बादेello हैं। झाल कि जिकि जिल दक